हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर अवश्य करें प्रशनेक, सिंधू सभ्यता के नगरों में क्रमशा सबसे बड़े से सबसे छोटे स्थल के सही क्रम के विकल्प का चायन करें प्रशन दो, सिंधू सभ्यता का विस्तार कितना था? A. 12.966,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, प्राश्न 3. सिंधु सभ्यता के लोगों ने सर्व प्रत्थम के स्फसल की खेती प्रारंब की A. तपास B. मठर C. गेहूं D. जो उत्तर A. तपास प्राश्न 4. दिये गए युगमों में से सुमेलित विकल्प का चैन करें A. मोहन जोदरो चिनाब नदी पर B. हडपा सतलज नदी पर C. लोथल भूगवा नदी पर D. चनहुदरो घगधर नदी पर उत्तर C. लोथल भूगवा नदी पर प्राश्न 5. हडपा सभ्यता का विस्तार कहां तक था? A. सिंध, पंजाब, हर्याना, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश B. राजस्थान, बेहार, बंगाल और उरिसा C. पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उरिसा और बंगाल D. दिल्ली, कश्मीर और उत्तर आखंड उत्तर A. सिंध, पंजाब, पाकिस्तान में तथा हर्याना, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, भारत में प्राश्न छे, हडप्पा सभ्यता के स्थल एवं उनकी स्थितियों संबंधी निम्नलिखित जोडों में से कौन एक सही जोडा नहीं है A. सुकोटदा राजस्थान, B. बनावली हर्याना, C. चनहुदरों सिंध, D. राखीगरी हर्याना, उत्तर A. सुकोटदा राजस्थान प्राश्न साथ, सिंधू सभ्यता में किस नगर से मिली एक मूर्ती में एक महिला के भुरुन से एक पौधे को उगते हुए दिखाया गया है A. हडप्पा, B. मोहंजोदरो, C. ताली बनगा, D. लोथल, उत्तर A. हडप्पा प्राश्नात, हडप्पा सभ्यता में किस नगर में इटों के साथ पत्थरों का उप्योग किया गया है A. हडप्पा, B. लोथल, C. धोला विरा, D. ताली बनगा, उत्तर C. धोला विरा प्राश्न 9. हडप्पा सभ्यता का अंत कब से कब तक हुआ? A. एककी सो इसा पूर्व से सोला सो इसा पूर्व तक, B. दो हजार इसा पूर्व से पंद्रा सो इसा पूर्व तक, C. उननी सो इसा पूर्व से पंद्रा सो इसा पूर्व तक, D. अठारा सो इसा पूर्व से चोदा सो इसा पूर्व तक, उत्तर C. उननी सो इसा पूर्व स पंद्रा सौ इसा पूर्व तक प्राशन 10 सिंधु घाटी सभ्यता में तराजु कहां से पाया गया है ए चन्हुडो बी सुर्को टिर्रा सी ताली बंगा डी लोथल उत्तर डी लोथल प्राशन 11 हडपा सभ्यता की सबसे पहले नश्ठ होने वाले नगर कौन से थे? A. हडपा लोथल B. मोहन जोद्रो हडपा C. रोपर बनावली D. कोच डी जी उत्तर B. मोहन जोद्रो हडपा प्राशन 12 विक्सित हडपा बस्तियों की संख्या क्रमशा पाकिस्तान एवं भारत में कितनी कितनी है? A. 616 भारत में 406 पाकिस्तान में. B. 716 भारत में 306 पाकिस्तान में. C. 516 भारत में 406 पाकिस्तान में. D. 406 भारत में 616 पाकिस्तान में. उत्तर A. 616 भारत में 406 पाकिस्तान में. प्रश्न 13. हडपा सभ्यता में किस थल पर घरों में कुए मिले हैं? A. लोथल B. बनावली C. रोपड D. ताली बनगा उत्तर D. ताली बनगा प्रश्न 14. हडपा सभ्यता की विक्सित बस्तियों की संख्या कितनी है? A. ग्यारा 122 B. 1022 C. बारा 122 D. तेरा 122 उत्तर B. 1022 प्रश्न 15. हडपा सभ्यता की लोग किस से बने हलका प्रयोग करते थे? A. तामबा B. कानसे के C. पत्थर के D. लकडी के उत्तर D. लकडी के प्रश्ण 16, हरप्पा सभ्यता में चावल उत्पादन के साक्ष कहां से मिले हैं? A. मोहन जोदरू, B. लोथल, C. हरप्पा, D. काली बंगा, उत्तर D. लोथल प्रश्ण 17, सेंधा सभ्यता की ईटों का अलनकरन किस स्थान से प्राप्थ हुआ? A. काली बंगा, B. चहुदरू, C. लोथल, D. रोपड, उत्तर A. काली बंगा प्रश्ण 18, हरप्पा की सभ्यता का प्रमुक्स्थर रोपड किस नदी पर स्थित था? A. रावी नदी पर, B. सिंधू नदी पर, C. सतलज नदी पर, D. भोगवा नदी पर, उत्तर C. सतलज नदी पर प्रश्ण 19, हरप्पा और मोहन जोदरों की खुदाई के प्रभारी कौन थे? A. ए, तनिंगहम, B. जे प्रिंसप, C. सर जॉन मार्शल, D. सर रोव, उत्तर C. सर जॉन मार्शल प्रश्ण 20, जम्मू कश्मीर में चिनाव नदी के तट पर बसा हडपा इस थल कौन सा है? A. मांधा, B. सुरकोतदा, C. चनोदुडो, D. लोथल, उत्तर A. मांधा, Like and subscribe our channel for similar quiz related to the history of competitive exams.